दोस्तो आज की तालिख में हमारे पास एक दूसरे से बात करने के बहुत सारे डिजिटल प्लेटफर्म्स मौजूद है जैसे इंटरनेट के माध्यम से हम अपनी बातों को टेक्स मैसेज, इमेल, वाटसअप, स्काइब, फेस्बुक जैसे तमाम माध्यम मौजूद हैं जिनस कि अपने आपको खतम करने के बहनक विचार तक आते होंगे, पर क्या आपने कभी सोचा है, आपके इस बेहुदा कदम से आपके परिवार पर क्या भीतेगी, आपके माबाप का क्या होगा, आपकी बहन पर क्या गुजरेगी, आपके भाई का क्या हल होगा, आप ऐसे में ख बैट कर बात करें, उनको बताएं आपकी तकलीफ के बारे में, आप अपने दोस्तों के साथ शेर करें, बैट कर बात करें, आप अपनी समस्या को इतना बड़ा मत होने दो कि वो नासूर बन जाए और बहुत देर हो जाए, आप दिल खोल कर बे जिजक, बेबाग तरीके से अ बरते हुए अबिनेता शुषान सिंग राजपूत अब हमारे बीच नहीं रहे, महत 34 साल की उम्र में उन्होंने बांदरा के अपने घर के कमरे में फासी लगा ली और दुनिया को हमेशा के लिए अलवीदा कह दिया, हाला कि उन्होंने इतना बड़ा कदम क्यों उठाया, इस बारे में अभी कोई जानकारी सामने नहीं आ सकी है, लेकिन उनके सुसायट की खबर से पूरा देश हैरान है, दुखी है, शुषान्त 21 जनवरी 1986 को बिहार के छोटे से गाउं मल्डिहा गाउं में पैदा हुए थे, जो कि पूनिया चिले में पढ़ता है, इतने छोटे के गाउं से निकल कर बॉलिवुड तक का सफर तै करना उनके लिए आसान काम नहीं रहा, और कुछ कर गुजरने के जितके आगे सारी बाधाएं, सारी मुश्किले छोटी पड़ गई, शुषान्त राजफूत की पिता केके सिंग रिटायर्ट सरकारी अधिकारी है, शुष किया था, विडंबना ये भी है कि शुषान्त का आखरी पोस्ट उनकी मा के बारे में ही था, शुषान्त की चार बहने भी हैं, जिसमें से एक मीतु सिंग राज्यस्तर की क्रिकिट खिलाडी है, शुषान्त सिंग राजपूत ने स्कूली शिक्षा पटना के सेंट केरेंट हाई स्कूल और दिल्ली की कुलाची हंसराज मॉडल स्कूल से ली, उसके बाद उन्होंने दिल्ली कॉलेज ओफ इंजिरिंग में एड्मिशन लिया, हालाकि उन्होंने मेकेनिकल इंजिरिंग की पढ़ाई पूरी नहीं की और बीच में ही छोड़ दिया, टेलिविजन की द उनके अभिने को काफी तारीफ मिली, हालाकि पिछले सार आई छिचोरे उनकी आखरी फिल्म साबीत हुई, जो की बॉक्स ओफिस पर बहुत काम्याब रही थी, सुशान्त को अपना करियर फिल्मों में बनाना था, इसलिए वे पहले दिल्ली आये और उसके बाद मुंबई का रुक किया, सुशान्त मशूर कोरियोगराफर शामक डावर के छात्र रह चुके हैं, सुशान्त ने 2006 के कॉमनवेल्थ खेलों में भी परफॉर्म किया था, हम बस इतना कह सकते हैं, हमने एक बहुत ही शानदार अभिनेता को खो दिया, भगवान उनकी आत्मा को शान्ती समत हैं, हमने प्यों में दोएंो किया खेलों